तो इस सब के मायने क्या हुए? हम क्या समझें इसका कुल निष्कर्ष क्या निकालें, कुल निचोड़ क्या निकला? कि हमारे देश की एक संविधान पुस्तिका है, पुस्तक है। दूसरा, वह पुस्तक, वह जीवंत है। तीसरा, जीवंत क्यों है, उसकी बातों को हमने समझा कि हमारे संविधान निर्माता बड़े दूरदर्शी रहे और दूरदर्शिता के साथ उन्होंने जो कार्य किया, इसलिए हमारा संविधान सतत रूप से चल रहा है। चौथा, इसका अर्थ ये नहीं कि हमारा संविधान बड़ा कठोर है, उसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। इसका अर्थ ये है कि संविधान में बदलाव नहीं किया जा, संविधान को नहीं बदला जा सकता, पर संविधान में बदलाव किया जा सकता। मैं फिर से बोल दूँ, संविधान को नहीं बदला जा सकता, लेकिन संविधान में कुछ बदलाव संभव है। और यही जो संभावना है, ये हमारे संविधान को जीवंत बनाती है। और पांचवा, ये जो बदलाव है, इसकी एक निश्चित प्रक्रिया है। इस निश्चित प्रक्रिया में चूँकि संघीय ढांचा है, राज्यों को भी अधिकार दिया गया है, राज्यों को भी वही अहमियत दी गई है जो केंद्र की है। इसमें बेशक कोई मत नहीं कि केंद्र के पास सौ मामले हैं या सौ विभाग हैं या सौ विषय हैं और राज्य के पास इकसठ विषय हैं, पर आपको ये मानना पड़ेगा कि रेलवे, विदेश नीति, रक्षा नीति, ऐसे जो बहुत से मामले हैं, इसमें राज्य को देना उचित ही नहीं होगा और इसलिए उनके शक्तियों की संख्या उस हद तक थोड़ी कम है। लेकिन उनको अधिकार दिया गया है, जहाँ तक संघीय मामले हैं उसमें किसी तरह के बदलाव में राज्यों को अधिकार है। अगली बात जो हमने समझी, निष्कर्ष निकला कि संशोधन की प्रक्रिया न जटिल है न कठोर है। यदि मैं दूसरी भाषा में बोलूं, नाइदर रिजिड नॉर फ्लेक्सिबल, अंग्रेजी में उसे ये बोलते हैं, नाइदर रिजिड नॉर फ्लेक्सिबल। काफी हद तक कठोर होने के बावजूद लचीली है। तीसरा अगला निष्कर्ष, शर्तों की कठोरता तो है। क्या शर्तें?
अलग अलग सदन, न्यूनतम आधे उपस्थित उपस्थित लोगों का दो तिहाई, राज्यों की सहमति, ये सब शर्तें ही तो हैं। तो शर्तों की कठोरता और बड़ी कठिन शर्तें हैं, इसीलिए इतना सरल नहीं हमारे यहाँ संशोधन। यद्यपि मैं फिर से दोहरा रहा हूँ 105 संशोधन मात्र 70 वर्ष में हो गए हैं, पर इस पर हम आगे चर्चा करेंगे कि ये वाजिब है, गैर वाजिब है, संख्या है, क्या है। इसके बावजूद तो समझना यह है कि कठोरता के बावजूद संशोधन की प्रक्रिया जो है इतनी कठिन भी नहीं कि अव्यावहारिक हो जाए। संभव है, और संभव है इसीलिए 105 संशोधन हो गए। हाँ, उन संशोधनों में कुछ संशोधन पहली प्रक्रिया के तहत हुए, पहले तरीके के तहत, कुछ संशोधन दूसरे तरीके के तहत, कुछ संशोधन तीसरे तरीके के तहत, जिसका अध्ययन हम आगे करेंगे कि कौन से संशोधन किन तरीकों के तहत किए गए और क्यों किए गए, इसका अध्ययन आगे होगा। फिलहाल हम इतना समझ लें निष्कर्ष के रूप में कि शर्तों की कठोरता के बावजूद संशोधन की प्रक्रिया अव्यावहारिक नहीं है, प्रैक्टिकल है, संभव है। इतना कठिन भी नहीं बना दिया कि लोग ज़रूरत पड़ने पर भी बदलाव न ला सकें। और अंतिम है भारतीय संविधान, इसीलिए कठोरता और लचीलेपन का अभूतपूर्व, अनपैरेलल्ड, इसको याद रखें और इस बात के लिए गर्व करें कि भारतीय संविधान, Indian constitution is neither rigid nor flexible. It is a very judicious mixture of rigidity and flexibility and that is why it is unparalleled. और इसीलिए यह अभूतपूर्व उदाहरण है। हम ना अमेरिका के पिछलग्गू हैं संविधान के मामले में, न इंग्लैंड के, न रूस के, न फ्रांस के। एक ऐसा देश जो डेमोक्रेसी जैसी व्यवस्था को लेकर जहां पर निर्णय लेने में की गति बहुत धीमी है, वहां पर भी हम इतने सफल रहे हैं और आज 70 वर्ष में एक भी बार ऐसी स्थिति नहीं आई जहां पर संविधान को खतरे की बात महसूस की गई हो। अब ये बयालीसवां संशोधन होता है और उसके बाद सन 1977 के चुनाव हुए, जब आपातकाल हटाया जाता है और फिर चुनाव होते हैं, तो सत्ताधारी दल जिसने ये संशोधन किए थे, बयालीसवां संशोधन अर्थात कांग्रेस, उसकी हार होती है।
उस हार के कई कारण हैं, वो दूसरा मुद्दा है। पर जो नया दल सत्ता में आता है, नई सरकार जो सत्ता में आती है, उसने ये ठान लिया था कि इन संशोधनों को निरस्त करने का प्रावधान किया जाए, इस पर पुनः विचार किया जाए और ज़रूरत हो तो इन संशोधनों को निरस्त करने का कार्य किया जाए और इस संशोधनों को निरस्त करने के लिए पुनः संशोधन होते हैं, जिसे हम तिरालीसवां और चवालीसवां संशोधन कहते हैं। ये संविधान द्वारा अड़तीसवें, उनचालीसवें और बयालीसवें संशोधन के अधिकांश प्रावधानों को रद्द कर देता है, अधिकांश प्रावधानों को निरस्त कर देता है। तो इस प्रकार अड़तीस, उनचालीस और बयालीस इस नंबर के संशोधन को लगभग आमूल चूल निरस्त कर दिया नई सरकार ने पुनः संशोधन करके, और उस संशोधन का नंबर था, क्रमांक था तिरालीसवां और चवालीसवां। इतना समझने के बाद अब हम बिल्कुल एक नए बिंदु पर आते हैं। यद्यपि उस बिंदु का जिक्र पूर्व में बार-बार किया जा चुका है, जहां मैंने बताया कि संविधान की मूल संरचना को लेकर कुछ मामले न्यायालय में गए, तो अब हम उस पर जानें कि मूल संरचना की बात क्या है। संविधान की मूल संरचना तथा इसका विकास। एक केस हुआ था केशवानंद भारती केस। ये केशवानंद जी एक मठ के संत थे केरल में, और जिस मठ के वो संत थे उसके पास हजारों एकड़ जमीन थी। सन साठ सत्तर के दशक में, छठवें सातवें दशक में भारत सरकार ने गरीबों को का स्तर उठाने के लिए जमीनों का पुनर्निर्धारण किया और बहुत से ऐसे लोगों की जमीन जो अतिरिक्त थी उनके पास या जो खाली थी आदि लेकर उसने गरीबों को बांटी। उद्देश्य था ऐसी व्यवस्था लाना जिसमें कोई भूमिहीन न रहे, कोई किसान। सुधार करना समाज में, सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के प्रयास के तहत जमीन से संबंधित बहुत से कानून बने उस समय। केशवानंद भारती जो मठ के मुखिया थे, उन्होंने इस बात को चैलेंज किया, कोर्ट के सामने एक गुहार लगाई कि इस मठ की हजारों एकड़ जमीन मठ के द्वारा समय-समय पर अर्जित की गई है, ये उसकी जमीन है, सरकार इसे क्यों ले सकती है, कैसे ले सकती है। और ऐसा कहते हुए उन्होंने संविधान के ही दो बिंदुओं पर न्यायालय का, सर्वोच्च न्यायालय का ध्यान खींचा। वे बिंदु थे दो मुद्दे, दो बातें। एक तो धार्मिक संपत्ति को मैनेज करने का अधिकार जो हमारे अधिकारों में है, धार्मिक संपत्ति को मैनेज करने का उससे जुड़े हुए लोगों को पूर्ण अधिकार है। और दूसरा अधिकार तो हम और आप अच्छी तरह जानते हैं, संपत्ति का अधिकार। संपत्ति के अधिकार के तहत केशवानंद जी ने कहा कि उन्हें यह संपत्ति अपने पास ही बरकरार रखने का पूरा अधिकार है। और उस प्रकार धारा 28 और 31 के तहत संविधान की उन्होंने कोर्ट में सरकार की इस मंशा को चैलेंज किया, जिसके तहत सरकार इस मठ की जमीन को लेना चाह रही थी, हड़पना चाह रही थी। तो होता क्या है, केशवानंद भारती मामला जो 1973 का है, इसमें सर्वोच्च न्यायालय अपना निर्णय देता है और निर्णय के तहत कहता है कि संसद मौलिक अधिकारों को सीमित कर सकती है। ख्याल करें, आपको मालूम होना चाहिए कि इससे पहले एक और केस हुआ था, गोलकनाथ केस। वह भी मौलिक अधिकारों को लेकर, संसद की शक्ति को लेकर उठाया गया मामला था और उसका नाम था गोलकनाथ केस। गोलक गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा था कि मौलिक अधिकारों को छूने का अधिकार संसद को नहीं है। ये 1968 की बात है। मौलिक अधिकारों को में किसी भी तरह का बदलाव नहीं ला सकता, लाया जा सकता किसी भी सरकार द्वारा, क्योंकि ये मूल अधिकार है। यह है गोलकनाथ केस का निर्णय। अब यहाँ केशवानंद केस में बात बदल गई। सर्वोच्च न्यायालय ने बदलते परिप्रेक्ष्य में या और गहरी विवेचना करते हुए संविधान की उसने जो व्याख्या दी, उसके मायने ये थे कि संसद मौलिक अधिकारों को भी सीमित कर सकती है, अर्थात उसमें भी बदलाव ला सकती है, उसमें भी परिवर्तन कर सकती है, किसी भी अधिकार को वापस ले सकती है। लेकिन ये लेकिन शब्द बड़ा महत्वपूर्ण है। लेकिन उसने कहा, संविधान न्यायालय ने कहा, सर्वोच्च न्यायालय ने, लेकिन उसकी मूल संरचना को बदलने की शक्ति संविधान के पास नहीं है। तो अब एक नई बात सामने आई कि संविधान की एक मूल संरचना भी है, और यदि मूल संरचना को प्रभावित करते हुए, दुष्प्रभावित करते हुए कोई सा संशोधन सरकार बनाती है तो वह गलत है, वह निरस्त माना जाएगा।
ये बात आई केशवानंद भारती केस में। तो मूल संरचना, संविधान की मूल संरचना को पहली बार स्पष्टता से 1973 के केस में बताया गया। अब ये मूल संरचना क्या है? तो इसीलिए संविधान की मूल संरचना और इसका विकास, इस पर जो हम बात कर रहे हैं उसकी शुरुआत होती है 1973 केशवानंद भारती केस से। गत कक्षाओं के दौरान मैंने आपको ये बारंबार कहा कि न्यायालय की एक अहम भूमिका रही है देश के संविधान की रक्षा करने में। इन संशोधनों के मामले में न्यायालय ने अपनी भूमिका बहुत जागरूकता से निभाई है और सुनिश्चित किया है कि हमारा जो संविधान है उसकी मूल भावना अक्षुण्ण बनी रहे। बदलाव आ सकते हैं, संशोधन किए जा सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं कि जो संविधान का जो मूल आत्मा है उसमें ही बदलाव किया जाए। और ऐसा करते हुए न्यायालय ने समय-समय पर अपनी व्याख्या दी है, जिसमें केशवानंद भारती केस का उदाहरण स्पष्ट है आपके सामने, जिसमें उसने कहा संसद को अधिकार है। अपने ही उन्नीस सौ अड़सठ के निर्णय को बदल कर उसने कहा संसद को संविधान में मौलिक अधिकारों को लेकर बदलाव लाने का अधिकार है, लेकिन मूल संरचना में किसी तरह की छेड़खानी ना हो, उस हद तक संसद बदलाव कर सकती है, यानी एक सीमा तय कर दी, अर्थात संविधान को पूरा नहीं बदल सकती, यह भी स्पष्ट कर दिया। तो इस प्रकार समय आ गया है जब हम थोड़ा और जानें कि न्यायालय ने किस तरह, किस प्रकार हमारे लिए रक्षक का काम किया है, सुनिश्चित किया है कि फ्रांस और रूस जैसा संविधान में ही पूरा बदलाव करने का प्रयास यहाँ न किया जाए। न्यायालय के आदेश और संविधान का विकास, ये दोनों साइड बाय साइड चल रहा है। न्यायालय का आदेश समय-समय पर आए उसके निर्णय, उसने संविधान के विकास में भी मदद की है, जैसे उसने मूल संरचना की बात 1973 में बड़ी स्पष्ट की। मूल संरचना का सिद्धांत न्यायालय के इतिहास में एक बहुत, एक मील का पत्थर है। ये मूल संरचना का सिद्धांत की बात करते हुए भी न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं, कि कठोर और लचीलेपन का संतुलन बन, बने रहे, इलास्टिसिटी भी रहे और हार्डनेस भी रहे, संशोधन होने की संभावना भी रहे, लेकिन ऐसी भी संशोधन, ऐसा भी संभव ना हो कि जब तब संशोधन किए जाएं, इतना भी सरल ना हो जाए। संशोधन की प्रक्रिया को उसमें कठोरता रहे। तो इस प्रकार मूल संरचना के सिद्धांत के तहत उसने स्पष्ट किया कि कठोरता और लचीलेपन दोनों में संतुलन बनाए रखने की आवश्यकता है। उसके साथ ही न्यायालय ने आदेश दिया कि आरक्षित सीटों की संख्या आधे से अधिक ना हो। ये एक बहुत अहम मुद्दा था। जब आरक्षण की बात हुई थी 1950 के पूर्व संविधान निर्माताओं के बीच तो उन्होंने जैसा मैंने बताया, संविधान के वंचित वर्ग, निम्न तबके के लोगों के उत्थान के लिए ये आरक्षण की परंपरा, आरक्षण का प्रावधान किया और समय समय पर उसके काल को बढ़ाते गए आने वाले सांसद, आने वाली संसद। एक समय ऐसा आया जब मांग उठने लगी या सरकार के द्वारा ये प्रयास किया जाने लगा कि आरक्षण, आरक्षित सीटों की संख्या और बढ़ाई जाए, और बढ़ाई जाए, चाहे वो नौकरी हो, चाहे संसद हो, चाहे कोई भी जगह हो, वहाँ जो भी आरक्षण का कोटा है उसको बढ़ाया जाए। परिणाम ये हो रहा था कि प्रश्न उठने लगा कि किस हद तक आरक्षण हो। क्या सभी सौ की सौ सीटों का आरक्षण किसी एक जगह पर हो सकता है? यदि वहाँ सौ सीटें हैं तो, या उसकी कुछ सीमा है? यहाँ पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों ने स्पष्ट निर्णय दिया कि आरक्षित सीटों की संख्या उस जगह पर उस स्थान की कुल सीटों की आधे से कम ही रहेगी, आधे से ज़्यादा नहीं होगी, यानी 50 परसेंट ही रिजर्वेशन हो सकता है। आरक्षण उसे ही कहा जाएगा जो आधे से कम के लिए हो, अन्यथा वह आरक्षण नहीं है। ये एक बहुत बड़ा दूरगामी परिणाम था इसका समाज पर, और आप समझ सकते हैं कि आरक्षण का क्या प्रभाव है। तो आरक्षित सीटों की संख्या को आधे से कम रखने की जो व्याख्या और निर्णय दिया, उसने भी संविधान के विकास में मदद की। उसके बाद ओबीसी के आरक्षण को लेकर भी मुद्दा उठा। ओबीसी अर्थात अदर बैकवर्ड क्लासेस, अन्य पिछड़ा वर्ग। न्यायालय ने स्पष्ट किया कि अन्य पिछड़ा वर्ग में भी दो तरीके के तबके हो सकते हैं। अब कुछ याचिकाओं पर उसने जो निर्णय लिया वह ऐतिहासिक साबित हुआ कि अन्य पिछड़ा वर्ग में सभी लोग आरक्षण के लिए अधिकृत नहीं हैं। उसमें जो क्रीमी लेयर है, अर्थात ऐसे लोग जो आर्थिक रूप से संपन्न हैं, उसे उसने क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर के रूप में कहा।
और कहा ऐसे क्रीमी लेयर के लोग अदर बैकवर्ड क्लासेस की कैटेगरी में रहते हुए भी आरक्षण की पात्रता नहीं रखेंगे। यह भी एक बहुत ऐतिहासिक निर्णय था जिसने संविधान की मूल आत्मा को बचाए रखने में बहुत मदद की। इसके साथ ही न्यायालय के कुछ और एक दो बिंदुओं ने संविधान के विकास में बड़ा योगदान दिया, जैसे अल्पसंख्यक समूहों की संस्थाएँ, उनकी स्थापना। अल्पसंख्यक समूह अर्थात माइनॉरिटीज माइनॉरिटीज अपने अपने धर्म, जाति आदि के लिए संस्थाओं की स्थापना कर सकती है और उनके कुछ अधिकार अपने होते हैं। इसको स्पष्ट करते हुए संविधान में न्यायालय ने, संविधान को लेकर न्यायालय ने कुछ स्थितियाँ स्पष्ट की। और इसीलिए हम देखते हैं कि देश में बहुत सारे हजारों माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं, माइनॉरिटी स्कूल, कॉलेजेस, अस्पताल, धर्मशाला आदि आदि। लेकिन हाँ, वो कुछ अलग दायरे में आते हैं। पर ऐसा करने से फ़ायदा क्या हुआ कि जो अल्पसंख्यक लोग थे उनके हितों की भी रक्षा हो सकी, टकराव की जरूरत नहीं पड़ी, संविधान में आमूलचूल परिवर्तन की जरूरत नहीं पड़ी। अन्य पिछड़ा वर्ग, निम्न वर्ग, इनकी बढ़ती हुई अपेक्षाएँ, उसको भी पूरा किया जा सका और साथ ही साथ सुनिश्चित किया जा सका कि संविधान की मूल ढांचा, उसकी मूल संरचना पर किसी तरह की चोट ना पहुंचे। और एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा जिस पर न्यायालय के निर्णयों ने संविधान को विकसित करने में विकसित करने में मदद की, वह था शिक्षा का क्षेत्र, शिक्षा से जुड़े हुए बिंदु, स्वतंत्रता से जुड़े हुए बिंदु और उससे संबंधित उपबंध। शिक्षा को लेकर न्यूनतम मुफ्त शिक्षा, न्यूनतम आयु की शिक्षा से शिक्षा आदि आदि कई मुद्दे आए हैं। तो इस प्रकार संक्षिप्त में हम ये कह सकते हैं कि इन उदाहरणों के माध्यम से बड़ा स्पष्ट है कि सर्वोच्च न्यायालय ने या न्यायालय ने अपनी भूमिका संविधान की रक्षा करने में, यथावत संविधान को बनाए रखने में बखूबी निभाई है। तो अब हम इतना सब जानने के बाद उस अध्याय का जिसका शीर्षक है संविधान एक जीवंत दस्तावेज, इसके अर्थ को और बेहतर रूप से समझने में सक्षम हो गए होंगे। अब आप लोग समझ गए होंगे कि जीवंत का अर्थ क्या है, इसे जीवंत क्यों कहा गया।
जीव जो होता है वो स्थिति के अनुसार अपने को ढालता है। हम और आप, ऐसे ही जानवर, ऐसे ही पेड़ पौधे, वनस्पति, ये अपने को मौसम, माहौल, समय के अनुसार ढालते हैं कि नहीं? रात होती है तो कई फूल अपने को ढाल लेते हैं और बंद हो जाते हैं, कलियाँ उनकी बंद हो जाती हैं। सुबह होता है तो खिल जाते हैं। ठंड, अत्याधिक ठंड होती है तो जानवर लोग गर्म क्षेत्रों में चले जाते हैं, अपने को ढालते हैं वहाँ, और या फिर अपने शरीर को ऐसा बनाते हैं कि वो उस अत्याधिक ठंड को सहन कर सके, जैसे अंटार्कटिका के बियर, वहाँ की खास तरह की लोमड़ी आदि आदि। रही मनुष्य की बात, वह भी अपने को समय स्थान के अनुसार ढालता है। तो इस बात को आप समझ गए होंगे कि हमारा संविधान भी अपने को बदलते हुए समय के परिप्रेक्ष्य में, बदलते हुए सामाजिक माहौल में अपने को ढालने में सक्षम रहा है और सक्षम है। उसमें ये संभावना है हमारे संविधान में, हमारे संविधान निर्माताओं के द्वारा दी गई संभावना कि समय समय पर आवश्यकता पड़ने पर संविधान ऐसा बनाया जाए कि वह अपने में कुछ बदलाव कर सके जरूरत पड़ने पर। इस बदलाव की क्षमता उसे जीवंत बनाती है। इस बदलाव की क्षमता को ही संविधान के जीवंत बनाने की बात से हम जोड़ सकते हैं। तो काफ़ी कुछ अब इसका इसका हम विस्तार से अब समझ चुके हैं कि हमारा संविधान जीवंत क्यों है। उसमें परिवर्तनशीलता है, पहला बिंदु, समय के साथ बदलाव की क्षमता। दूसरा, गतिशीलता भी है। गतिशीलता का अर्थ वह सतत रूप से आगे बढ़ रहा है, विकसित हो रहा है। एक व्हील की तरह, चक्र की तरह उसमें गति है, पीछे नहीं मुड़ रहा, तो गतिशील है। तीसरी विशेषता जो इसे जीवंत बनाती है, या तीसरा बिंदु जिसके आधार पर हम संविधान को जीवंत कह सकते हैं, वह है परंपराओं की या व्याख्याओं की का खुलापन, ट्रांसपेरेंसी। खुलापन अर्थात ट्रांसपेरेंसी। ऐसा भारी मोटा पर्दा नहीं है जिस पर्दे के पीछे सत्ता पक्ष चाहे या न्यायालय पक्ष चाहे तो अपने तरीके से संविधान की पंक्तियों की व्याख्या कर दे, ऐसा नहीं है। वह जो पर्दा है वह ट्रांसपेरेंट है, जिसमें सब दिखाई देता है स्पष्ट। अर्थात यदि ऐसी व्याख्या की जा रही है इस तरीके से तो उसके कारण स्पष्ट होने चाहिए, और यदि ऐसी व्याख्या की जा रही है तो उसके कारण स्पष्ट होने चाहिए। दूसरे संबंधित पक्षों को मालूम होना चाहिए इसकी व्याख्या के कारण।
ये जो खुलापन है, ओपननेस इन इंटरप्रिटेशन, कोर्ट के अंदर जो जिरह होती है वह खुली जिरह है। पूरे देश का समाज उस जिरह से को देख सकता है, जिरह को सुन सकता है और उस पर अपनी व्याख्या कर सकता है। तो खुलापन बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरा चौथा मुद्दा जो इसे, चौथी बात जो इसे जीवंत बनाती है वह है प्रजातंत्र को समर्थ बनाता है। और प्रजातंत्र को समर्थ बनाने का मायने ये है कि ये सुनिश्चित करता है न्यायालय या संविधान कि समय समय पर जो भी संशोधन बदलाव होते हों वे प्रजातंत्र को मजबूत बनाए रखें, अक्षुण्ण बनाए रखें, जनता में सम्मान का पात्र बनाता है। ऐसा करते हुए, जीवंत रहते हुए, प्रजातंत्र को मजबूत बनाते हुए जनता का विश्वास अर्जित करने में संविधान सफल है, उसका पात्र है, समर्थन का पात्र है। और साथ ही साथ ऐसा करते हुए लोकतंत्र को अक्षुण्ण बनाए रखते हुए यह संविधान टिकाऊ भी है। सत्तर साल के इतिहास में रूस में चार बार संविधान बदला, सोवियत संघ में, और भारत में सत्तर साल हो गए, संविधान को बदलने की बात कभी नहीं आई। हाँ, संशोधन कुछ ज़्यादा ही किसी एक काल में हुआ, पर ऐसे संशोधन को लेकर जनता ने जिस तरीके से अपनी भड़ास निकाली, नाराजगी निकाली कि उसने तत्कालीन सत्ता को ही सत्ताच्युत कर दिया और नई सरकार को आमंत्रित किया, नए दल को आमंत्रित किया, इस सोच के साथ ही कि वह इन संशोधित प्रावधानों को जो संविधान की आत्मा के खिलाफ हैं उनको बदल डालेगी। और हुआ भी यही। तिहत्तरवां और चौहत्तरवां, तिरालीसवां और चवालीसवां संशोधन इसी बिंदु को लेकर हुआ। तो टिकाऊ है हमारा संविधान, टिकाऊ है। समाज में इस संविधान में यह क्षमता है कि समाज में होने वाले परिवर्तनों के अनुरूप अपने को ढाल सके। परिवर्तनशीलता तो है ही, जो पहली बात मैंने बताई। इसके अलावा इस बिंदु को हम और एम्पलीफाई कर सकते हैं कि समाज में होने वाले परिवर्तन जो हैं उसके अनुरूप अपने को ढाल लेता है। वो परिवर्तन को स्वीकार तो करता ही है, पर परिवर्तन के अनुसार अपने को ढालने की क्षमता रखना एक अलग गुण है। और जीवंत संविधान कहने के लिए के पक्ष में जो अंतिम बिंदु है वह है एक जीवित प्राणी की तरह इसका व्यवहार।
समय समय पर पैदा होने वाली जब परिस्थितियाँ जो आती हैं तो उसके अनुसार अपने को ढाल लेता, बदल देता है, उस पर प्रतिक्रिया करता है। यदि ये परिवर्तन उचित नहीं है तो प्रतिक्रिया होती है। बयालीसवां संशोधन उचित नहीं था तो प्रतिक्रिया के रूप में तिरालीसवां और चौवालीसवां संशोधन सामने आया। तो परिस्थितियों के बदलती परिस्थितियों के अनुरूप संविधान की को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए कार्य करने की क्षमता, काबिलियत इस संविधान में है, इसीलिए यह संविधान जीवंत है, लिविंग कॉन्स्टिट्यूशन है। अभी हमने समझा कि जीवंत क्यों है, वही बात जो पूर्व में दोहराई जा चुकी है। हमने ये भी जाना कि हमारा संविधान किस तरह से रक्षक का काम करता है, संविधान के रक्षक का काम किस तरह हमारा न्यायालय करता है। यदि हम न्यायपालिका के योगदान की बात करें, इस संविधान को जीवंत बनाए रखने में, टिकाऊ बनाए रखने में, लोकतंत्र को बचाने में, तो योगदान की बात करें तो पहली बात तो है मूल संरचना का सिद्धांत इसने सामने लाया। मूल ढांचे में इसमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता, ऐसी एक नई बात 1973 में इसने सामने लाई। दूसरा, न्यायपालिका ने यह स्पष्ट किया, बहुत अहम बिंदु है ये, कि मूल सिद्धांत की संरचना या मूल संरचना के सिद्धांत की बात करते हुए न्यायपालिका ने स्पष्ट किया कि संविधान की भाषा महत्वपूर्ण नहीं। बहुत अहम बिंदु है, संविधान में लिखी गई पंक्तियों की भाषा महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि आत्मा के आधार पर निर्णय लिया जाए, मूल्यों के आधार पर जिसे हमारे संविधान निर्माताओं ने स्पष्ट किया था उसके आधार पर निर्णय लिया जाए, उसके आधार पर व्याख्या की जाए, उसके आधार पर संशोधन किया जाए, आदि आदि। और ऐसा करते हुए मूल संरचना के सिद्धांत को न केवल प्रतिपादित किया बल्कि उसको और मजबूती दी, उसको और गहराई दी, संविधान के उस प्रावधानों की उपादेयता को बढ़ाया जिसके तहत भाषा से ज्यादा आत्मा और मूल्यों और दर्शन पर ज्यादा जोर देने का प्रयास प्रारंभ हुआ। तो न्यायपालिका का ये योगदान। इसके अलावा दूसरी ओर यदि हम देखें तो न्यायपालिका के योगदान की चर्चा करते हुए हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि न्यायपालिका और संसद के बीच जब भी विवाद हुआ अर्थात न्यायपालिका और कार्यपालिका या विधायिका के बीच जब टकराव हुआ तो उस टकराव में न्यायपालिका ने सुनिश्चित किया कि संविधान अक्षुण्ण बना रहे। संसद की शक्तियाँ वहीं तक सीमित रहें जहाँ तक वह संवैधानिक हैं। संसद कहीं इतना शक्तिशाली ना हो जाए कि वह सरकार के अन्य दो अंगों पर हावी होने का प्रयास करने लगे। लेजिस्लेटिव कहीं इतना ज़्यादा ताकतवर ना हो जाए या कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव इतनी ताकतवर ना हो जाए कि वह अन्य दो अंगों की शक्तियों को कम करने का प्रयास करे। तो न्यायपालिका और संसद के बीच के विवाद के दरमियान संविधान को अक्षुण्ण बनाए रखने का रास्ता जो निकालती रही न्यायपालिका, वह बहुत बड़ा योगदान है न्यायपालिका का। मूल संरचना के सिद्धांत की अहमियत हमको यही समझ में आती है। इसके साथ ही जब भी इन दोनों के बीच में विवाद हुआ तो न्यायपालिका ने हमेशा गरीब तबके का, पिछड़े वर्गों का और इस तरह जो असहाय वर्ग है, इनके संशोधन पर हमेशा अपनी मुहर लगाई, इनके पक्ष में होने वाले संशोधनों पर हमेशा अपनी मुहर लगाई। केशवानंद भारती केस स्पष्ट करता है, मठ जिसके पास हज़ारों एकड़ ज़मीन, एक और ऐसा मठ जहाँ पर उस ज़मीन की कोई विशेष कीमत नहीं है उनके लिए, एक प्रॉपर्टी है वो, और दूसरी ओर करोड़ों ऐसे किसान जो भूमिहीन हैं। न्यायपालिका ने सुनिश्चित किया कि सरकार ऐसे, ऐसी जमीनों को लेकर उसे यदि गरीबों के लिए बांटने के पीछे इसका उद्देश्य है तो ले सकती है। संसद में मौलिक अधिकारों में बदलाव की सहमति उसने दी, लेकिन साथ ही कहा कि एक दायरे के अंदर, संवैधानिक दायरे के अंदर इस बात को उसने स्पष्ट किया। और ऐसा करते हुए हम देखते हैं कि संसद को न्यायपालिका ने हमेशा विवश किया कि वो गरीब पिछड़े वर्गों के लिए सतत रूप से बदलते हुए समय में, बदलते हुए परिप्रेक्ष्य में संविधान में संशोधन कर सके यदि जरूरत हो तो, और उसमें हिचके नहीं। पार्लियामेंट न्यायालय ने हमेशा संसद के पक्ष में ही ऐसे मामलों में साथ दिया। न्यायालय और संसद के बीच के विवाद यदि गरीब तबके पिछड़े वर्ग वंचित लोगों के लिए के मामले को लेकर थे तो ये सुनिश्चित किया गया कि संविधान की मूल जो आत्मा है, जिसके पीछे पूरे समाज की अपेक्षाएँ जुड़ी हुई हैं, उसको पूरा करने में यदि ये संशोधन आगे बढ़ रहा है तो न्यायालय उसका साथ देगा। संविधान की जीवंतता में निश्चित रूप से हमारे संविधान निर्माताओं की दूरगामी सोच की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे शब्दों में, संविधान की जीवंतता के लिए काफ़ी कुछ श्रेय संविधान निर्माताओं को जाता है। वहीं दूसरी ओर, संविधान की जीवंतता बनाए रखने में हमने न्यायपालिका की भूमिका को भी समझा और ये जाना कि न्यायपालिका ने एक बहुत सार्थक भूमिका निभाई है और कठिन दौर में भी उसने सुनिश्चित किया है कि संविधान की मूल संरचना यथावत बनी रहे। संविधान की जीवंतता को बनाए रखने में एक तीसरा पक्ष भी है और वह है राजनीतिज्ञों की परिपक्वता। राजनीतिज्ञ लोगों की भूमिका भी एक और जहाँ कई बार संविधान पर चोट पहुंचाती नजर आई, संविधान की मूल भावना पर, वहीं दूसरी ओर राजनीतिज्ञों का एक ऐसा बड़ा तबका भी था जिसने सुनिश्चित किया कि संविधान अक्षुण्ण बना रहे। एक राजनीतिज्ञों का वह दल था या वह ग्रुप था, वह सरकार थी जिसने बयालीसवां संशोधन करके लघु संविधान का निर्माण कर डाला। वहीं दूसरी ओर ये राजनीतिक परिपक्वता का ही परिणाम था कि जनता ने ऐसी सरकार को न केवल निकाला, सत्ताच्युत किया, बल्कि नई सरकार को स्पष्ट किया कि उनसे अपेक्षा है कि वह इन संशोधनों को खारिज करे। और ऐसा करते हुए जो तिरालीसवां, चवालीस चवालीसवां संशोधन आया, वह राजनीतिकों की परिपक्वता का ही तो उदाहरण है। राजनीतिक दल, नेता, सरकार और संसद, इन सबने संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत को स्वीकार कर लिया है। सन तिहत्तर से पूर्व ये मूल संरचना वाली बात उतनी स्पष्ट नहीं थी।
संविधान की भाषा ज़्यादा महत्वपूर्ण समझी जा रही थी। आत्मा और उसके पीछे निहित जो वैल्यूज़ थे, मूल्य थे, वे कहीं पृष्ठभूमि में चले गए थे। यहाँ न्यायालय ने इसको सामने लाया और राजनीतिक परिपक्वता का ही परिणाम है कि सभी दलों ने, संसद ने, नेताओं ने और सरकार ने इस मूल संरचना के सिद्धांत को माना है और आज भी उसी सिद्धांत के तहत देश चल रहा है, संशोधन हो रहे हैं आवश्यकता पड़ने पर आदि आदि। तो ये राजनीतिक परिपक्वता या राजनीतिज्ञों का नज़रिया, यह भी हमारे संविधान को जीवंत बनाए रखने में काफ़ी कुछ सहभागी रहा है। यद्यपि संविधान की समीक्षा की बात चलती रहती है, जब तब ये बात आती है कि संविधान की समीक्षा की ज़रूरत पड़ेगी, नई व्याख्या की ज़रूरत है, समाज बदल गया है, समय बदल गया है, तो पुनर्व्याख्या की ज़रूरत है, लेकिन ये प्रक्रिया संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत के तहत ही होगी। ये बात स्पष्ट हो गई है और सभी दलों ने इसको स्वीकार कर लिया है, अंगीकार कर लिया है कि हम मूल संरचना से छेड़छाड़ नहीं कर सकते। हम यह कदापि नहीं सोच सकते कि बयालीसवें संशोधन जैसा कुछ और संशोधन किया जाए जो संविधान की मूल संरचना पर चोट पहुंचाए। ये स्पष्ट हो गया कि मूल संरचना, इन राजनीतिज्ञों में ये बात स्पष्ट है कि मूल संरचना के सिद्धांत के द्वारा निर्धारित सीमाओं से बाहर अब हम नहीं जा सकते। स्पष्ट होना और उसे अंगीकार करना ये दूसरी बात है। तो ये परिपक्वता का ही परिणाम है या परिपक्वता को दृष्टिगोचर करती है, राजनीतिक परिपक्वता को, कि मूल सिद्धांत की बात को, मूल संरचना के सिद्धांत की बात को सहर्ष स्वीकार कर लिया गया है। और 1973 के बाद से आज तक जितने संशोधन हुए हैं या 1977 के बाद से आज तक जितने संशोधन हुए हैं, उन संशोधनों में मूल संरचना की बात स्पष्ट दिखाई देती है, उसकी छाप स्पष्ट दिखाई देती है। ये जो संविधान है, मैंने जैसा पूर्व में कहा, संविधान सभा के सदस्यों ने भी जो 1950 से पूर्व थे, उन्होंने भी हमेशा व्यक्ति की गरिमा की बात की, आज़ादी की बात की, समानता की बात की, जनता के खुशहाली की बात की और साथ ही राष्ट्रीय एकता के मूल्यों पर जोर दिया। उन्होंने जिस संविधान का निर्माण किया वह संविधान इन्हीं मूल्यों पर आधारित है। व्यक्ति की गरिमा, स्वतंत्रता, आज़ादी, इक्वालिटी, समानता, खुशहाली और हाँ राष्ट्रीय एकता। तो संविधान सभा से लेकर आज तक हम सतत रूप से उन मूल्यों को न केवल संजो रहे हैं, बल्कि उनको सिंचित करके और बढ़ा रहे हैं। ये मूल्य न केवल बरकरार हैं आज, बरकरार हैं, बल्कि ये मूल्य की पैठ जो है वो और दिन ब दिन गहरी होती जा रही है।